तो स्वाधत है एक बार फिर साब सभी का मेरे यूटूब चैनल टॉप पस्टिक पर दोस्तों ए रेलवे कैंडिडेट्स के लिए बहुत अच्छी ख़बर है निकल करके आ रही है यहाँ पे RRB की तरफ से ओफिशल आ रही है तो वह खबर जो है रेलवे एलवे टेगिशन और रेलवे गूरुप टी दोनों कैंडिडेट्स के लिए अच्छी ख़बर है तो आप लोग प्लीज इस वीडियो के साथ बने रहे हैं तो प्लीज आपको वीडियो के ठीक नीचे रड़ कलर में उब्सक्काइब बटन दिख रहा होगा तो उसपर लिग क हम देखेंगे किस तरह की बात हो रही है किस तरह की अच्छी खबर आई है railway group D और LP technician के लिए लेकिन उससे पहले हम एक चीज आपको बता दें कि आज सुबह से ही railway group D के जो भी candidates है जिनका exam 26 October के बाद है वो परिचान है कि उसका admit का download नहीं हो रहा है और यहाँ पर एक update आई है आज update करा है railway नहीं यहाँ पर आप देख सकते हो candidate please note the exam city and date information is live for candidate schedule till 26-10-2018 the next schedule of exam city and date information for the exam is starting from 29 October 2018 will be live on 19-10-2018 यानि इसका अभी तक जो है जिसका 26 तारिक तक की exam है October तक उसी का यहाँ पर बताएगा और जिसका मतलब 26 के बाद exam है याई 29 October के बाद exam है उसका जो है 19 तारिक से यानि कल से आप यहाँ पर देख सकते हैं पहले railway ने कहा था कि 18 October से लेकिन वो फिर update आई है एक नहीं 19 October से तो आप लोग यहाँ से कल डाउनलोड कर पाएंगे अपना exam city देख पाएंगे और admit card डाउनलोड कर पाएंगे लेकिन admit card आप exam date से चार दिन पहले ही डाउनलोड कर पाएंगे तो यह तो railway group D की बात हुई यानि आपका CBT1 का result है वो जल्दी आ जाएगा ALP technician का तो दोनों गुरूप D और ALP दोनों के लिए अच्छी ख़बर है तो यह information आप लोग तो पुछा नहीं थी तो अगर वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक कर दो नहीं अच्छा लगता है डिसलाइक कर दो और दोस् कि में आपको छिए समय उगता है तोस्छा इंदा है तोस्ता है तोछा है थाच्छी तोस्ता है ...